नॉख आख ऑल अलेकूम फ्रेंड्स वेलकम बेक टो माई चैनल तो फ्रेंड अब लोग थम्नेल देखके समझ गही होंगे यह आज का टॉपिक थोड़ा इंट्रेस्टिंग होने वाला है यह महिंद्रा कंपनी का इरिक्षा गारी है और यह गारी जो प्रॉब्लेम लेके मेरे पास आया था यह प्रॉब्लेम है कि यह गारी जब पीकप देने के टाइम में घट-घट करके एक बास साउंड हो रहा है इसके बाद जाके गारी पीकप ले रहा है तो यह प्रॉब्लेम को ही आज शॉट आउट करेंगे तो फ्रेंड आप अगर मेरे चैनल पर नहीं हो तो प्लीज इस चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर दीजिए और अल नोटिफिकेशन को अभी आन कर दीजिए अच्छे सबसे जादे इंट्रेस्टिंग चीज यह गारी में जो प्रॉब्लम है अब अब लोग एक चीज नोटिस कीजिए यह मोटर जब घुम रहा है इसका जो शैफ्ट है शैफ्ट देखिए टाल हो रहा है थोड़ा हिल रहा है देखिए शैफ्ट होना तो एक दमी नहीं चाहिए तो यहां पर यह जो प्रॉब्लम हो रहा है यह प्रॉब्लम कहां से हो रहा है यह देखने के लिए चलिए मौटर को खोल लेते हैं प्रॉब्लम के लिए बाहर से तो लग रहा है यह शैफ्ट एक दम ठीक है यह खोलने के बाद ही पता चलेगा इसका हालत अंदर से क्या हुआ है तो फ्रेंग देखिये यह बेरिंग अंदर से घिरा हुआ था और इसमें देखिये डह कितना है यह शैफ्ट और बेरिंग में तो चलिए खोल लेते है औरफ्रेंस देखिए यहाँपे यह देखिए यह शैफ्ट में भी दाग हो गया है जहांपे बेरिंग बेटता है तो चलिया खोल लेते हैं और फ्रेंस यह जो गारी स्टार्टिंग के टाइम पर जो जी यह मॉटर जटका ले रहा है ये problem इसके कारण नहीं हो रहा है ये कुछ औरी problem है ये जादतर sensor के वज़े से होता है लेकिन हम sensor पहले ही check कर लिए इसका sensor ठीक है लेकिन इसका जो magnet है magnet का हालत देखके तो हमको लगता नहीं है कि अच्छा है चले इसका जो magnet का जो pressure है प्रिशर को पहले माप लेते है और फ्रेंग देखी ये होने का कारण क्या ये bearing खड़ाब होने के लिए ये जो motor का जो wall है wall में ये rotor hemming हो था hemming होके ही देखिए ऐसा दाग हो गया है और देखिए bearing में भी sound है तो फ्रेंग देखिए जिसका डर था वही हुआ देखिए ये rotor में देखिए मैगनेट का प्रेशर भी नहीं है ठीक है अब देखिए समझ जाओगे इसमें कोई magnetic जो field होता है ये field नहीं इसमें देखिए एक वाला हो गया इसमें नहीं है ठीक है ठीक है साइट में हलका है लेकिन ऐसा होने से प्रॉब्लम होगा देखिए ये भी ये भी खड़ाब हो गया है देखिए इसमें भी देखिए और भी खड़ाब जादा है इसमें है हलका है ये ठीक है ये भी ठीक है ये भी ठीक है तो देखिए तीनों मैगनेट में देखिए प्रेशार एकदम ही नहीं है तो इसके काड़ा नहीं यह प्रॉब्लम हुआ था फ्रेंज देखिए दूसरा वाला साइट का जो मैगनेट है यह मैगनेट भी ठीक नहीं है देखिए साइट में लग रहा है लेकिन मिडिल में नहीं हो रहा है देखिए यह भी ठीक है यह भी ठीक है यह भी ठीक है यह भी ठीक है देखिए इस में ही प्रॉब्लम है में इस साइट की एक मैंगे खड़ाब यह स्टार्ट हो रहा था और यह मोटर का परकम होने के लिए मैंगे खड़ाब हो गया तो आपको हमेशा मोटर का जो यह वह घंग्ग में रखना चाहिए को फ्रेंब सेखिए यह मेगनेटे यह मेगनेट ठीक हो सकता है कैसे कि जो मेगनेट का जक्राइब के साइट को घुमाना पड़ेगा टो मेरे पास एक मैगनेट था तो देखेंगे वह वाला मैगनेट अगर सेटिंग हो जाएगा तो वहाला मैगनेट लगाये कि यह वाला भी हजर वाट का ही मोटर है मोटर का शेफ्ट ही है इसका जो साइज है यह साइज अरो साइज एकदम सेमी बस यह यह उसमें लग जाएगा और शेफ्ट को नया लगाएंगे और जो दोनों बेरिंग है बेरिंग को भी चेंज करेंगे ठीक है फ्रेंज देखिए मैगने लगाने का काम कम्प्लेट हो गया और बेरिंग भी नया लग गया इसमें मैगनेट पे शट्टमा को और यह मैगनेट का भी प्रेशर चेक कर लेंगे यह मैगनेट पर ओके मैगनेट था यह वाला जो मोटर है मोटर का कॉयल खड़ाब हो गया था इसके कारणी यह जो मैगनेट है यह रिप्लेस किया था तो फ्रेंज आपका गाड़ी में भी अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम आएगा तो पहले आप कोशिश कीजिए कि कोई पुराना वाला रोटर एरेंज करने के लिए तो एरेंज करने से आपका यह मोटर ठीक हो जाएगा अगर कोईल अच्छा रहेगा तो और अगर आप रोटर आपको मिलता नहीं है तो फिर तो आपको यह में टोटल मॉटरी चेंज करना होगा और फ्रेंट कुछ दिन पहले और एक मोटर का वीडियो दिया हुआ है चैनल पर वह वाला साट भोल्ट का मोटर था और उसका कोईल भी खड़ाब हो गया था ठीक है तो आप अगर वह वा वाला जो ब् Herren अगे यह ब्री चेंज होगा देखियो पुरह न वाला ब्री देखिट प्ले था सिसे की वीडियों प्लेइंगे यह वाला ब्रीत एंडिला निच्जों पाने की कोशिश का ल् geleग websयॠ अच्छा में बोल आपको शूनना भी नहीं पड़ेगा ठीकेट देखिए दिखा हुआ है एंबी सी इंडिया यह ओर्जिनल भी आ रही हैं फ्रेंज देखिए अब यह फिटिंग कंपलिट हो गया और मोटर देखिए एकदम एजी है ठीक है जैसा होना चाहिए नया मोटर में एकदम परफेक्ट काम हुआ है और मोटर का साउंड अब सुनिया अस्ते अस्ते दम चलो फुल ठीक है फ्रेंड अब फुल अर्फ्रेंड देखिए पहले जो मोटर बहुत जादा जटका ले रहा था वह जटका भी नहीं ले रहा है और मोटर का पहले देखिए आप देख रहे हैं तो लोटरॉर का जो रोटरेशन ता बहुत ज़ादा हो गया है वो भी नहीं है जैसा होना चाहिए एकदम वह ऐसा ही है देखिए मोटर काम छोड़ दिये लेकिन फिर भी देखिए कोई जटका भी नहीं ले रहा तो एकदम ओर्जिनल जो मोटर में जैसा होना चाहिए एकदम सेम वह ऐसा ही हुआ है और फ्रेंड देखिए यहां पर यह गा का काम होगा पती का भी काम होगा ठीक है फ्रेंट तो यह गारी जब फीटिंग होने के बाद आपको हम टैस्ट ड्राइप करके दिखाएएंगे तो फ्रेंट देखिये गारी का का complete हो गया चक्का भी लग गया है उपर में एक बार अब किसका sound सुनाता हो देखिए कोई भी problem नहीं है और इसका brake भी proper हो रहा है और इसका brake भी एक दम अच्छे से हो गया है और फ्रेंड महिंद्रा गारी का जो पीछे का brake है ये ब्रेक में एक problem होता है ये ब्रेक बहुत हार्ड होता है ये ब्रेक अच्छे से grip होता नहीं है तो ये वाला जो brake related काम है महिंद्रा गारी का इसके एक वीडियो आएगा मेरे चैनल पर कुछी दिनों बाद ठीक है तो फ्र सब्सक्राइब करका और नोटिफिकेशन को भी आउन कर दीजिए के फ्रेंड और आप लोग कॉमेंट बे कीजिए मुझे तो फ्रेंड मिलता है नेक्स वीडियो में अस्सलाम वालाइकू